मुझे ऑर्डर आ चुका है और अब हम हम कहानियां सुनेंगे, जानवरों की कहानियां, जादू की कहानियां और मजेदार कहानियां। तो सबसे पहली कहानी आज मैं आप लोगों को सुनाऊंगा, उस कहानी का नाम है भोला राम का जीव। बहुत ही प्यारी कहानी है। इस कहानी में कैसे सारे के सारे पागलों की तरह भोला राम की आत्मा को ढूंढते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं कहानी। तो ऐसा कभी नहीं हुआ था भाई। लाखों वर्षों से यमराज कर्म और सिफारिश के आधार पर लोगों को स्वर्ग या फिर नर्क में निवास स्थान अलॉट करते आ रहे थे, पर ऐसा कभी नहीं हुआ था। चित्रगुप्त परेशान था, बार बार अपने चश्मे को ठीक कर पन्ने पर पन्ने पलटे जा रहा था, रजिस्टर पर रजिस्टर देखे जा रहा था, मगर गलती थी कि भैया मिल ही नहीं रही थी। आखिर में तंग आकर उन्होंने रजिस्टर इतनी जोर से बंद किया कि एक मक्खी मैं चपेटे में आ गई। मक्खी को बाहर निकाला और कहा, महाराज महाराज मुझे लगता है कोई गड़बड़ नहीं है। मैंने हर रिकॉर्ड को अच्छे से देखा है और मुझे पूरी तरह यकीन है कि यहाँ से एक यमदूत धरती लोक पर गया था। पाँच दिन पहले वो उस आत्मा को इस तरफ ला रहा था कि बीच में से गायब हो गया। ये सुनकर यमराज ने कहा, अच्छा, और वो यमदूत कहाँ है? महाराज वो भी गायब हो गया, उसका भी कोई लाभ पता वता है नहीं। ओहो, चित्रगुप्त ने ये चीज बोली ही थी कि तभी सामने से यमदूत आ गया। यमदूत को देखते ही चित्रगुप्त उस पर चिल्ला बैठे, अरे भाई कहाँ रह गया था तू, कहाँ रह गया था यार, इतने वक्त से इतने वक्त से तेरा इंतजार कर रहे थे, आखिर रह कहाँ गया था यार तू? है वो वो दूसरा जीव कहाँ है जिसकी आत्मा को लेने गया था तू, कहाँ है वो, कहाँ है वो, कहाँ है? ये सुनते ही उसकी हालत खराब, उसका मुंह तो वैसे ही टेढ़ा था और टेढ़ा हो गया और कहने लगा, महाराज मैं क्या बताऊं कि क्या हो गया, मैंने तो पूरी कोशिश की थी, मैं पांच दिन पहले उस जीव को पकड़ा और इस तरफ ला रहा था, महाराज बहुत ताकत थी उसमें, मगर कुछ ऐसा हुआ कि गायब हो गया। गायब हुआ तो मैंने पूरा ब्रह्मांड छान मारा महाराज, कहीं नहीं मिला, मैं तो परेशान हो गया महाराज। अब मेरी हालत देखिए महाराज, मेरी हालत देखिए, बाल भी नहीं कटवाई, दाढ़ी भी नहीं कटवाई, सीधा यहाँ आ गया। अरे कैसा कैसा यमदूत है भाई, कैसा यमदूत है, इतने वक्त से चार सौ सात सौ सालों से एक ही काम दे रखा है तुझे, उसके बावजूद भी ये काम नहीं कर पाया तू है, और तू कहता है कि सत्तर अस्सी साल के किसी बूढ़े ने तुझे पंगा दे दिया है, धोखा दे दिया, कैसी वाहियात बातें करता है तू यमदूत है।
ये सुनते ही यमदूत की हालत खराब हो गई और बोलने लगा, महाराज देखो मैंने तो पूरी कोशिश की थी, मैं तो उसको ऐसे पकड़ कर ला रहा था, इतनी जोर से हाथ बंद किया, देखो हाथ में निशान भी पड़ गए। महाराज मैं क्या करूं बताओ, मैं क्या करूं। उसके रोने को देखकर यमराज कहने लगे, अरे रोना रोना बंद करो, रोने से क्या हो जाएगा, रोना बेकार है, रो मत तुम। तीनों आपस में बैठे बैठे परेशान थे कि तभी चित्रगुप्त बीच में बोला, महाराज मुझे लगता है धरती लोक में आजकल किडनैपिंग का काम बहुत ज्यादा होता है, लोग इधर का माल उधर, उधर का माल इधर करने लगे हैं। महाराज मुझे लगता है कि बीच में से किसी ने भोला राम की आत्मा को चुरा लिया है, मेरा को तो शक है इंद्र का हाथ है इसमें महाराज। ये सुनते ही यमराज अपनी सीट से खड़े हुए और कहने लगे, एक तो पहले से ये यमदूत पागल, ऊपर से तू पागल, मैं पागल हो जाऊंगा। अरे कैसी बातें करने लगता है भाई, कैसी बातें करने लगता है, हैं? अरे यमराज तू भी, तू रिटायर हो जा चित्रगुप्त, तेरे बस की नहीं है कुछ, मेरा दिमाग खराब कर रखा है, बाल उड़ रहे हैं मेरे, लोग परेशान हैं, तू ऐसी बातें करता है। <laughs> महाराज मैं तो मजाक कर रहा था। <laughs> बैठ जाता हूँ। तीनों आराम से बैठ गए। इतने में भागते दौड़ते भागते दौड़ते भागते दौड़ते भागते दौड़ते भागते आ गए नारद मुनि। नारद मुनि ने जब इन सबको देखा तो कहने लगे, <laughs> क्या बात है, आप दोनों की तो हालत ऐसी ही खराब है, और ये यमराज, यमराज, अरे यमराज आपको क्या हुआ है, क्या हुआ बताइए जरा। नर्क में सारी स्थान जो भर गई थी अभी तक खाली नहीं हुई क्या? अरे नारद मुनि कैसी बातें कर रहे हो, वो तो बरसों पुरानी बात हो गई। नर्क में बहुत जगह खाली हो गई है, आजकल अपार्टमेंट बनाए हैं मैंने, अपार्टमेंट में लोगों को रहने के लिए देता हूं मैं, वो बात खत्म हो गई। अरे एक नई प्रॉब्लम आ गई। ये ये यमदूत, इस यमदूत को मैंने धरती लोक पर भेजा था। रोना बंद कर, रोना रोता रहता है बस। इस यमदूत को मैंने धरती लोक पर भेजा था, मैंने कहा था कि वो भोला राम है, पांच दिन पहले मरा है, उसकी आत्मा को यहाँ ले आ। खो दिया। अरे खो दिया तो भाई खो दिया, पूरा ब्रह्मांड छान मारा। अरे पूरा ब्रह्मांड छानने की क्या जरूरत थी, अगर पृथ्वी पर खोया है तो पृथ्वी पर ढूंढता ना भाई, पूरे ब्रह्मांड को बताने की क्या जरूरत थी कि यमराज से एक आत्मा खो गई। सारे पागल हैं यहाँ पर। <laughs> महाराज मुझे लगता है मुझे लगता है इनकम टैक्स वालों ने रोक लिया होगा। इतने में चित्रगुप्त ने कहा नारद मुनि की बात सुनकर, अरे हम इनकम टैक्स ने रोक लिया होगा, इनकम होगी तो इनकम टैक्स वाले रोकेंगे ना। भिखारी था भिखारी।
<laughs> भिखारी था, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, आप मुझे नाम पता दीजिए जरा, मैं जाकर पता करता हूँ आखिर है कहाँ पर वो। हाँ हाँ मैं देता हूँ आपको नाम पता। देखिए वो घामापुर शहर में रहता है, किसी मोहल्ले में रहता है, नाले के पास कोई टेढ़ा मेढ़ा मकान है, टूटा फूटा कमरा है, आप जाकर पता कर लो। अरे ये कैसा पता हुआ? <laughs> कोई ढंग का पता दो तभी तो मैं पता करूंगा। <laughs> यही पता है। अब देखिए थोड़ी बहुत तो कष्ट आपको भी करना पड़ेगा, थोड़ा घूमिए घामिए और ये जो पेट आपका निकला हुआ है इसको कम कीजिए, थोड़ा वजन वजन कम करिए, आजकल सिक्स पैक्स का जमाना है, थोड़ा कम हो जाएगा, मजा आएगा। जाइए जाइए। <laughs> कैसा चित्रगुप्त है महाराज, इसको रिटायर करवाइए। <laughs> चित्रगुप्त को ये बोलकर नारद मुनि धरती लोक की तरह रवाना हुए। धरती लोक में इतना घूमे इतना घूमे इतना घूमे कि दो दिन बीत गए। तीसरे दिन जाकर पता चला कि वो घर तो वहीं पास में था। वहां जाकर उन्होंने आवाज लगाई, नारायण नारायण, अरे भोला राम का है क्या कोई, बाहर आओ भाई, हालत खराब हो गई है। ये सुनते ही अंदर से एक मोहतरमा जो कि भोला राम की पत्नी थी वो आई। भोला राम की पत्नी से जैसे ही नारद ने ये सवाल किया कि <laughs> माता, भोला राम को क्या बीमारी हुई थी, इस सवाल ने ऐसे काम किया जैसे बड़े से बांध का किसी ने दरवाजा खोल दिया हो। आंखों से पानी और मुंह से बातें बंद ही नहीं हो रही थी। अरे मैं मैं, मैं क्या बताऊं आपको क्या बीमारी थी। अरे गरीबी की बीमारी थी। पांच साल से पांच साल से रिटायरमेंट का पैसा रुका हुआ था, कुछ आ ही नहीं रहा था। हम तो इतनी कोशिश कर रहे थे, दरखास्त पे दरखास्त भेजे जा रहे थे कि कुछ जवाब आ जाए, कुछ जवाब आ जाए, कुछ जवाब आ ही नहीं रहा था। घर का सब कुछ बेच दिया, सब कुछ बेच दिया, कुछ मिल ही नहीं रहा। माता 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 रुकिए माता। नारद ये बोले जा रहे थे बोले जा रहे थे और वो माता माता रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। माता रुकिए माता, माता रुकिए माता, माता रुकिए माता, मैं जाता हूँ माता, मैं सरकारी दफ्तर जाता हूँ, मैं सरकारी दफ्तर पे जाकर आपके सबके वो जो दरख्वास्त वरख्वास्त देती थी वो सब पे काम करता हूँ, बस आप रोना बंद करिए प्लीज प्लीज प्लीज। नारद को ऐसे चक्कर में फंसा कि नारद सीधा वहां से भागे और पहुंचे सरकारी दफ्तर। सरकारी दफ्तर में जैसे ही घुसे, सबसे पहला कमरा जो था वहां पर जो बैठा हुआ था उसके पास गए। उसके पास जाकर कहने लगे, <laughs> अरे वो भोला राम के केस के बारे में कुछ बातचीत करनी थी। भोला राम का नाम सुनते ही सामने से आवाज आई, ओहो फिर से कोई हर वक्त कुछ ना कुछ भोला राम भोला राम भोला राम, पिछले पांच सालों से सुने जा रहा हूं। पांच दिन के लिए आराम मिला था और बीच में दो दिन आए थे, सात दिन से आराम था, अब आठवें दिन तुम आ गए, अरे क्यों परेशान कर रखा है। <laughs> भोला राम का कुछ रिटायरमेंट का सामान है वो दे दो यार, परिवार वाले बहुत परेशान है। अरे परिवार वाले परेशान है तो हम क्या करें? अरे दरख्वास्त पे दरख्वास्त भेजी थी। अरे दरख्वास्त पे दरख्वास्त भेजी थी पर उसमें वजन थोड़ी डाला था। <laughs> कैसी बातें कर रहे हो, इतने सारे पेपर वेट हैं, इनमें से कोई वजन रख देते। अरे साधु महाराज कैसी बातें कर रहे हो, वो दरख्वास्त ऐसी वैसी दरख्वास्त नहीं थी कि पेपर वेट से दब जाए। पेपर वेट से नहीं दबती, उसको बड़ी चीजों से दबाना पड़ता है। <laughs> कैसी बड़ी चीजें, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। हाँ आपको कुछ समझ नहीं आएगा, आप एक काम करो, वो जो साहब बैठे हैं उस साहब के पास जाओ, वो साहब ही कुछ कर सकते हैं। नारद ने ये सुना और पहुंचे उस साहब के पास। उन साहब से सारी बातचीत करके उन साहब ने कहा आप उनके पास जाइए। उसने चौथे के पास भेजा, चौथे ने पांचवें के पास भेजा, पांचवें ने छठे के पास भेजा, छठे ने सातवें के पास भेजा। ऐसे करते करते बीस, फिर पच्चीस, फिर तीस, फिर पैंतीस, पैंतीस अफसरों से मिलने के बाद महाराज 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 करते करते नारद मुनि वहीं बैठ गए। इतनी देर से थके हारे उनको किसी ने देखा, चपड़ासी ने, तो चपड़ासी आकर कहने लगा, <laughs> महाराज मुझे तो बड़ी तकलीफ हुई आपको ऐसे देखकर। <laughs> महाराज आप एक काम करिए, आप ना ऊपर वाले साहब से मिलिए, उन साहब को आप खुश कर दीजिए, खुश कर दिया तो वो आपका काम आज ही कर देंगे, आज क्या अभी कर देंगे, अभी क्या ऐसे कर देंगे महाराज, आप जाइए तो सही। नारद ने ये सुना और वो ऊपर गए। ऊपर गए तो देखा कि एक चपरासी किसी के घर के बाहर, मतलब किसी कमरे के बाहर बैठकर ऊँघ रहा था। नारद ने मौका देखा और चुपचाप अंदर चले गए एकदम। और जैसे ही अंदर गए, सामने से बड़े साहब चिल्लाने लगे, अरे कौन आ गया भाई है, अरे धड़ल्ले से घुसा है, मंदिर वंदिर समझ रखा है क्या कि कोई भी आएगा और ऐसे बात करने लग जाएगा, क्या चाहिए तुमको, चिट विट क्यों नहीं भेजी? अरे <laughs> मैं चिट कैसे भेज देता, आपका चपरासी सो रहा था। हाँ हाँ ठीक है, क्या काम है बताओ। <laughs> वो भोला राम के बारे में कुछ बातचीत करनी थी, वो सारी बातें तो आपको पहले से ही मालूम होगी है ना। <laughs> अच्छा, तुम भोला राम के लिए आए हो। अरे आप ठहरे वैरागी, ये सारी बातें कहाँ समझते हैं आप, हैं? आप ये सारी बातें बिल्कुल नहीं समझते हैं ना। ये सारी बातें समझने के लिए बहुत प्रॉब्लम होती है भाई। आप एक काम करो, आप एक काम करो, काम करो, काम करो, हाँ आप ना वजन रख दो, अगर आपने वजन रख दिया तो काम हो जाएगा। नारद ने सुना फिर से वजन की बात। ये सुनते ही नारद का दिमाग घूम गया और इस बार वो खड़े होकर कहने लगे, अरे क्या वजन वजन लगा रखा है भाई, कुछ तो बताओ, समझ ही नहीं आता। वजन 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 वजन, क्या वजन यार। <laughs> अरे <laughs> बैठो बैठो, वजन का मतलब जैसे जैसे ये आपकी वीणा है ना, इस वीणा को रख दीजिए, इस वीणा को रख देंगे, ये उठाकर मैं अपनी बेटी को दे दूंगा, अपनी बेटी को दे दूंगा, मेरी बेटी खुश हो जाएगी, मेरी बेटी खुश हो जाएगी तो मैं खुश हो जाऊंगा, मैं खुश हो जाऊंगा तो आपका अभी के अभी सारी दरख्वास्त क्लियर हो जाएगी, आप बस बताइए तो सही। <laughs> नारद ने जब सुना कि उसको अपनी वीणा देनी पड़ेगी, उनको बड़ा गुस्सा आया। कहने लगे, अच्छा वीणा दे दूंगा तो काम बन जाएगा ना पक्का? <laughs> हाँ पक्का पक्का। ये सुनते ही नारद ने अपनी वीणा दे दी। वीणा लेकर जैसे ही वो खुश हुए, अपने चपड़ासी को बुलाया। चपड़ासी अंदर आया, चपड़ासी अंदर आया तो उसको कहने लगे, अरे जाओ जाओ भोला राम के फाइल लेकर आओ, भोला राम का आज केस हो जाएगा पूरा, जाओ जाओ जाओ। वो गया और भोला राम की बड़ी सी फाइल लेकर रख दी वहां पर रखकर। और वहां पर जब उसने भोला राम की फाइल खोली तो एक बार नाम चेक करने के लिए फिर से पूछने लगा, <laughs> महाराज एक बार फिर से नाम बता दीजिए। अब तक नारद मुनि गुस्से से पागल हो चुके थे, इसलिए जोर से चिल्लाए, अरे भोला राम। ये नाम सुनते ही फाइल में से आवाज आई,
आ, अरे कोई बुलाया मुझको?
भोला राम?
हाँ, पोस्टमैन आ गया क्या? है? हाँ, मेरी दरख्वास्त अप्रूव हो गई, रिटायरमेंट का पैसा आ गया?
अरे नहीं, तुम भोला राम हो ना?
हाँ हाँ।
अरे भोला राम, तुम्हें स्वर्ग से लेने आया हूं मैं यार, पागलों की तरह पिछले दो दिन से घूम रहा हूं, चलो मेरे साथ, दिमाग खराब।
आ, स्वर्ग से? हाँ हाँ, चलो चलो।
तो इस तरह भोला राम का खोया हुआ जीव फाइल में जाकर मिला। बताओ। तो ये थी भोला राम के जीव की कहानी, जिसको लिखा है शंकर प्रसाई जी ने। आप सभी को ये कहानी कैसी लगी बताइए जरा।